नमस्कार साथियों, उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। HTET 2023 के बारे में आज हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा एक प्रेस नोट जारी किया गया है, जिसमें ये बताया गया है जिन कैंडिडेट ने एक लेवल के लिए एक से अधिक फॉर्म भरे हैं, एक से ज़्यादा आवेदन रजिस्ट्रेशन किए हैं, ऐसे उम्मीदवारों की उम्मीदवारी को रद्द किया जा सकता है। ऐसे अभ्यर्थी इस संदर्भ में अपनी स्पष्टता को 19/11/2023 तक ईमेल आईडी जो दी गई है इस पर भेजें, नहीं तो इनकी जो दावेदारी है इनके फार्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा और ऐसे कैंडिडेट HTET का जो पेपर है वो नहीं दे सकते। इसलिए 19/11/2023 के बाद किसी भी स्पष्टता अनुरोध को स्वीकार नहीं किया जाएगा और ऐसे सभी कैंडिडेट की जो उम्मीदवारी है वो रद्द कर दी जाएगी। और ऐसे सभी उम्मीदवारों को अब क्या करना होगा, अपना जो स्पष्टीकरण है वो निर्धारित परफॉर्मे में भरकर ईमेल आईडी करनी होगी। और जो परफॉर्मा है आप देख भी सकते हैं, अपना स्पष्टीकरण क्लैरिफिकेशन परफॉर्मा दिया गया है, जिसमें आपको इसी परफॉर्मा में अपनी बात को रखना है। प्रमाणित किया जाता है कि मैं जो भी कैंडिडेट का नाम है, पिता का नाम, कहाँ का वो रहने वाला है, मैं स्पष्ट करता हूँ कि मैंने HTET 2023 हेतु लेवल खालिस्तान के लिए एक से अधिक आवेदन किए हैं, जिनकी पंजीकरण संख्या ये है। और आपको फिर उसका कारण बताना है किस प्रकार आपने वो फॉर्म भरा है एक से ज़्यादा लेवल के लिए। और उसके बाद आपको कंफर्मेशन पेज लगाना है जो आपने फॉर्म भरा है, अपनी आइडेंटिटी कार्ड लगाना है और 10वीं क्लास की जो सर्टिफिकेट की कॉपी है वो लगाना है, साइन करने हैं आपको, एड्रेस लिखना है, आपका जो मोबाइल नंबर है वो लिखना है। और साथ में जो कैंडिडेट की लिस्ट है वो भी यहाँ पर दी गई है। जिन कैंडिडेट ने एक फॉर्म के लिए या एक लेवल के लिए एक से ज़्यादा फॉर्म भरे हैं, list of candidate who have applied registered more than once for the same level, यानी मान लो आपने HTET लेवल 1 का फॉर्म भरा था और एक से ज़्यादा फॉर्म अप्लाई कर दिए, ऐसे सभी कैंडिडेट की आईडी और उनका नाम, date of birth, gender, caste और सारी की सारी जो चीज़ें हैं, स्टेट वगैरह वो दिए हुए हैं, साथ में लेवल भी दिया हुआ है। ऐसे कैंडिडेट ने लेवल 1 के लिए अप्लाई किया है, 2 के लिए किया है या 3 के लिए किया है। तो दोस्तों बड़ी अपडेट है, आप अपना जो नाम है एक बार इस लिस्ट में ज़रूर चेक कर लें, कहीं आपका नाम तो इसमें नहीं है। अगर आपका नाम है, अगर आपने भी एक लेवल के लिए एक से ज़्यादा फॉर्म भरे हैं तो आपको ये जो परफॉर्मा है, स्पष्टीकरण परफॉर्मा, वो भरकर ईमेल आईडी करनी होगी बोर्ड की वेबसाइट पर 19 तारीख तक, नहीं तो आपकी जो दावेदारी है रद्द कर दी जाएगी, आप HTET का जो पेपर है वो नहीं दे सकेंगे। तो दोस्तों बड़ी अपडेट है HTET कैंडिडेट्स के लिए, एक लेवल के लिए एक से अधिक आवेदन फॉर्म अगर आपने भरे हैं तो आप इस परफॉर्मे को ज़रूर भेज दें। मिलेंगे दोस्तों नई वीडियो में, धन्यवाद।